इन दिनों माल्दियूस बॉलिवुड सेलिविटीस का पसंदिधा हॉलिडेड डेस्टिनेशन बन गया है। बॉलिवुड के कई सेलिविटीस यहाँ अपना कौलिटी टाइम बिता चुके हैं। तो वही कई सेलविटीज यहां छुट्टिया मनाने पहुचे वे हैं। हाल ही में बॉलीवड एक्टर शिल्पा शेटी अपने पती राच कुंदरा के साथ मालदे उसमें एंजॉय करती हुई लेजर आई। तो वही दूसरी तरफ बिपाशा बासुबी पती करण सिंग ग्रोवर के साथ मालदे उसमें छुट्टिया मनाने पहुची है। मालदे उसे दोनों हे एक्टरेसेस ने अपनी कई दिलकश तस्वीरे फैंस के साथ शेर की है। बात करें शिल्पा शेटी की तो वह यहां अपने पते राजकुंद्रा और बेस्ट फ्रेंड आकांक्शा मलोत्रा के साथ पहुची है। शिल्पा ने मालदे उसे कई सारी फोटोस भी शेर की हैं जिनने फैंस भी काफी पसंद कर रहे हैं। शिल्पा ने मालदे उसे बिक्नी में एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें वो समुद्र किनारे रेट पर बेटी हुई नजर आई शिल्पा ने इस वीडियो में प्रिंटेर बिक्नी पहनी है जिसमें वो काफी हाट लग रही है इसके लावा शिल्पाने एक वीडियो और भी शेयर किया है जिसमें वो डॉल्फिन मचलियों की मस्ती का आनन लेती हुई नजर आ रही है राचकुंद्रा ने भी शिल्पा के साथ रोमेंटिक तस्वीरे शेयर की और लिखा है कभी-कभी मैं चाहता हूँ कि समय को रोक सकूँ जब मैं अपने एंजल के साथ होता हूँ आपको बता दे माल्दियों शिल्पा और राच का पसंदिदा हॉलिडे डेस्टिनिशन है और इस बार माल्दियों जाने के लिए शिल्पा को तीन बार कोरोना टेस्ट भी करवाना पड़ा था लेकिन इस हॉलिडे के लिए शिल्पा इतनी एक्साइटेड थी कि उन्हें इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ा वहीं बात करें बिपाशा बासु की तो वह काफी लंबे समय से फिल्मों से दूर है लेकिन सोचल मीडिया पर उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोईंग है इस समय बिपाशा बासपादी करन सिंग ग्रोवर के साथ कॉलिटी टैम बिताने और करन सिंग ग्रोवर का बर्डे सेलिब्रीट करने माल दियुस पहुची है दोनोंने अपने वेकिशन की कई दिलकश और रोमेंटिक तस्वीरे भी शेयर की है वही बिपाशा को काफी समय बाद फिर से बिखनी में देखा गया बिपाशा ने अपने इंस्टाग्राम पर बिखनी पहने फूल के लेरों में मस्ती करते वे अपना एक वीडियो शेयर किया है वही करण ने भी खूपसरत व्यूस को इंजॉय करते वे अपना एक वीडियो शेयर किया है दोनों के ये वीडियो को फैंस खासा पसंद कर रहे हैं इसके सिवा करण के जन्म दिन के मौके पर दोनों साथ में पूल में फ्लोटिंग ब्रेकफास्ट इंजॉय करते वे नजर आएं उनके इस वैकेशन पर करण और विपाशा के खास दोस्त एजास खान और उनकी पतनी जन्नत खान भी मौजूद है वकफरंट की बात करें तो शिल्पा जल्द ही हंगामट 2 में नजर आने वाली है वहीं विपाशा आकरी बार सिन्ध अलोन में पती करण सिंग ग्रोवर के साथ दिखाई दी थी वहीं करण सिंग ग्रोवर अपने वैब स्रीस की तयारियों में व्यस्त है तो दोस्तों आपको शिल्पा और विपाशा की माद इस वैकेशन की अतस्विर है कैसी लगी आमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिलिटेस अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सस्क्राइब करें कजब खबरें